आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं HDFC bank के न्यू एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कैसे करते हैं, पिन कैसे बनाते हैं, ये प्रोसेस इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो दोस्तों आपको HDFC bank के न्यू एटीएम कार्ड को एक्टिवेट करना है तो आपको HDFC ATM machine से ही एक्टिवेट करना होगा। अदर बैंक की एटीएम मशीन से आप एक्टिवेट नहीं कर सकते, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। और दोस्तों बेल आइकन को भी ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, जब भी मेरा न्यू वीडियो आए आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब दोस्तों कार्ड को एटीएम मशीन में डालते समय ध्यान रखना है, जो ये चिप वाला भाग है ये ऊपर की ओर रहना चाहिए और बाद में आपको कार्ड को इस तरह से एटीएम मशीन के अंदर डाल देना है। कार्ड को एटीएम मशीन में डालने के बाद में यहाँ पे आपको वेट करना है, प्रोसेस हो रही है। और दोस्तों एटीएम के डिस्प्ले पे आ रहा है, जब तक आपकी प्रोसेस कंप्लीट ना हो तब तक आपको एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन से बाहर नहीं निकालना है। अब दोस्तों एटीएम की डिस्प्ले पे यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा। एटीएम की डिस्प्ले पे लैंग्वेज आ गई, यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। जो भी आप लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहो तो यहाँ से आपको जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है वह यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद में दोस्तों enter the six digit OTP one time password to create a new ATM pin. अब दोस्तों यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट में आपके अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी प्राप्त हुआ होगा, वह ओटीपी यहाँ पे आपको इंटर करना होगा। जब भी आपका एटीएम कार्ड जारी हुआ था तब आपके अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी प्राप्त हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ओटीपी इंटर करने के बाद में कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म करने के बाद में एटीएम के डिस्प्ले पे इस तरह से आ जाएगा इंटर योर मोबाइल नंबर। अब यहाँ पे आपके अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है वह यहाँ पे आपको इंटर करना है। जो भी आपके अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर है यहाँ पे आपको इंटर करना है। इंटर योर मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद में कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म करने के बाद में यहाँ पे आपको वेट करना है, प्रोसेस हो रही है तो यहाँ पे आपको वेट करना है। अब दोस्तों एटीएम की डिस्प्ले पे यहाँ पे आ जाएगा enter your new four digit ATM pin. अब यहाँ पे आपको फोर डिजिट में एक पिन कोड यहाँ पे डालना होगा। जो भी आपको पिन बनाना है न्यू एटीएम कार्ड का वह पिन कोड यहाँ पे आपको इंटर करना है। जो भी आप पिन कोड इंटर कर रहे हो वह आप अपनी चॉइस से इंटर कर सकते हो।
जो भी आपने पिन कोड डाला है यहाँ पे वह परमानेंट पिन कोड होगा या फिर आपको चेंज करना है तो आप चेंज भी कर सकते हो। अब दोस्तों एटीएम की डिस्प्ले पे आ गया re enter your four digit ATM pin to confirm, तो वही पिन कोड यहाँ पे आपको डालना है जो आपने पहले डाला था वह यहाँ पे आपको री इंटर करना होगा। री इंटर करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको वेट करना है। एटीएम की डिस्प्ले पे आ रहा है कि यहाँ पे प्रोसेस हो रही है तो आपको वेट करना है, तो यहाँ पे आपको वेट करना है। अब दोस्तों एटीएम की डिस्प्ले पे आ गया your have successfully change your ATM pin. अब दोस्तों आपका न्यू एटीएम कार्ड एक्टिवेट हो गया, HDFC के एटीएम कार्ड का पिन बन गया है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से HDFC bank के न्यू एटीएम कार्ड को चालू कर सकते हो, एक्टिवेट कर सकते हो। और दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। और दोस्तों बेल आइकन को भी ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, जब भी मेरा न्यू वीडियो है आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहे।